Now we will see how we can guide children's behavior. Children learn ways of behaving. Current habits are not fixed forever. देखिए, हम बच्चों के बिहेवियर्स में चेंजेस ला सकते हैं। जो कुछ वो अब सोच रहे हैं या वो कर रहे हैं वो इसी तरह से नहीं करते रहेंगे। ज़ाहिर है मैच्योर होंगे और जो इन्फॉर्मेशन हम उनको देंगे वो उस पर सोचेंगे और उससे उनका बिहेवियर जो है वो मॉडिफाई होगा। The aim is that children learn to guide and redirect themselves. तो हमें कोशिश ये करनी चाहिए कि जो कुछ वो कर रहे हैं उसको बेहतरी की तरफ लाएं, नई डायमेंशंस में हम उनको बताएं कि वो कैसे अपने बिहेवियर को बेहतर कर सकते हैं, दूसरों के बारे में अपनी सोच को कैसे बेहतर कर सकते हैं और अपने रवैये को किस तरह से बेहतर कर सकते हैं। So adults need to deal with unacceptable behavior. अब ऐसी सूरत में हम देखते हैं सुबह से शाम तक जब बच्चे हमारे इर्द गिर्द होते हैं तो कई ऐसे बिहेवियर्स हैं जो आम तौर पे अनएक्सेप्टेबल हैं। झगड़ना, लड़ाई करना, छीना झपटी, किसी को हकारत से कुछ कह देना, किसी का कोई नाम बुला देना, कोई ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करना जो डिसरिस्पेक्टफुल हैं, तो ऐसे बिहेवियर्स को हमें एक्सेप्ट नहीं करना। अगर हम जाने देंगे कि अच्छा जो कुछ हो रहा है ठीक हो रहा है, अभी बच्चा है, अभी इसको समझाने की ज़रूरत नहीं, तो वो रवैये उनके वक्त के साथ साथ पुख्ता होते चले जाते हैं। हम चाहते हैं कि वक्त पर ही उनकी इस्लाह कर ली जाए। So children need to feel confident that the adult dislikes. जो चीज़ डिसलाइक करते हैं आप, आपको पता चल गया है, आपने उनको बताना है ताकि आपके जज्बात उन तक पहुँचे, उनको अंदाज़ा हो कि वो जो चीज़ें कर रहे हैं उसमें से कौन सी दुरुस्त है और कौन सी गलत और किन से उनको बचना है। So adults need to consider how children will replace the unacceptable option. अब करना ये है कि हमने जो उन जिस तरह के वो बिहेवियर्स कर रहे हैं उनको हमने ऐसी ऑप्शंस देनी है, यानी वो कंपैरेटिव हमने उनको बिहेवियर्स बताने हैं कि भाई इस तरह से बात नहीं करते, अच्छे तरीके से प्यार से बात करते हैं। ये जो आपने छुआ है इससे अगले ने को हर्ट किया है, आपने उसको तकलीफ दी है। आप आराम से छुएंगे, किसी को थप्पड़ नहीं मारेंगे, धक्का नहीं देंगे या किसी की इंसल्ट नहीं कर सकते, बल्कि आप प्यार से बात करें। वो आपके जैसा है, आपका दोस्त है, आपकी बहन है, आपका भाई है, आपने उनको सिखाना है। ये वो चीज़ें हैं जहाँ पे अच्छे और बुरे का अगर फ़र्क डाला जाएगा तो बच्चे को भी उसकी तमीज़ आएगी। Adults must set a good clear example. अब करना क्या है वो भी बताना ज़रूरी है। जब आप किसी गलत बिहेवियर पे बच्चे को मना कर रहे होते हैं तो आपको ये बताना भी ज़रूरी है कि उसकी जगह उसको क्या करना चाहिए था। वरना जैसे बच्चे टॉयज़ के साथ खेल रहे हैं तो कुछ बच्चे जो है वो शेयर नहीं कर रहे होते, दूसरों को चीज़ें नहीं देते।
तो आपने उनको बताना है कि अच्छा ये जो खिलौने हैं हम इसके दो हिस्से करेंगे, कुछ आप रखेंगे और कुछ आप रखेंगे। जैसे अगर ये कुछ चीज़ें बेच रहे हैं या किसी डेक पे काम कर रहे हैं तो उनको बताएं कि अच्छा आप जो हैं वो शॉपकीपर हो जाएंगे और आप इनका कस्टमर बन जाएंगे और इस तरह से आप दोनों अपनी गेम को खेलेंगे, बरकरार रखेंगे। यानी हम ये नहीं कह सकते अच्छा ये ना करो वो ना करो, बाद में आपको ये बताना भी ज़रूरी है कि क्या करो, ताकि वो आपको जो आपकी बात है उसको समझ के अपने बिहेवियर को मॉडिफाई करें। Then reflect on what really matters. अच्छा, बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि हम हर चीज़ पे बच्चों को बार बार जब टोकते हैं या बार बार उनकी गलती उनको याद दिलाते हैं तो भी वो शाय भी हो जाते हैं और बिहेवियर से पीछे भी हट जाते हैं। हम चाहते हैं कि हम थोड़ा सा गौर करें कि ऐसा कौन सा मसला या ऐसा बिहेवियर है जो वाकई नहीं होना चाहिए। कुछ छोटी छोटी चीज़ें जो हैं वो उनको थोड़ा इग्नोर करेंगे जहाँ तक कि वो नुकसान नहीं पहुँचा रही, और फिर जो बात वाकई ही मैटर करती है उसको कंसिडर करेंगे। Rules should not be so difficult. देखिए, जब हम बच्चों का नज़्म ज़ब्त बेहतर करते हैं तो हमने ऐसे रूल्स नहीं बना देने कि जो लगे उनको वो कर ही नहीं सकते। सादा से रूल्स हों और कम से कम हों ताकि बच्चे अबाइड बाय कर सकें और उनको रूल्स के ऊपर काम करने की आदत पड़े। Adults should listen children. जब बच्चे झगड़ रहे हैं या बात कर रहे हैं तो वो आप तक अप्रोच करते हैं, उस्ताद की तरफ या वालदैन की तरफ कि भाई ये हो गया वो हो गया, तो आप पहले आराम से तहम्मुल के साथ उसकी बात को सुनेंगे। आते साथ ही आपका मुझे पता है तुम क्या कर रहे हो, ऐसा नहीं, ऐसा मत करें। उसको मौका दें कि वो अपने आप को एक्सप्लेन करें। वहीं से आप उसका बिहेवियर मॉडिफाई कर सकते हैं कि जो आप कर रहे थे उसमें क्या ठीक था और क्या ठीक नहीं था। सो, अब ये है कि आप खुद भी उन कवानीन पे अमल करेंगे तो ही बच्चे जो हैं वो सीखेंगे कि किस तरह से अमल किया जाता है। अब एक और जो हमारी नई टर्म आई है बिहेवियर मैनेजमेंट के सिलसिले में, उसको ज़ीरो टॉलरेंस कहते हैं। अब ज़ीरो टॉलरेंस जो है, जैसे हमने अर्ज़ किया, वो ये है कि कोई भी गलत बिहेवियर जिसमें दूसरे को डिसरिस्पेक्ट दी जा रही है, जिसमें आप लोगों को परेशान कर रहे हैं या हर्ट कर रहे हैं, नुकसान पहुंचा रहे हैं, हकारत से देख रहे हैं, ये सब के लिए एडल्ट्स होने की सूरत में या एजुकेटर्स होने की सूरत में ज़ीरो टॉलरेंस होगी। बट it doesn't mean कि आप जिस बच्चे के साथ बिहेव कर रहे हैं आप पहले खुद उसको नुकसान पहुंचाएं और फिर उसको मज़ीद नुकसान पहुंचाने से मना करें, ये तरीका नहीं। So what behaviour do you want to encourage? ऐसी सूरत में जो उनके अच्छे काम हैं उनको भी तो एनकरेज करना है। हाँ, जो गलत बात है उससे ना सिर्फ मना करें बल्कि बताएं कि उसके बजाय उनको क्या करना था, यानी आपको साथ साथ फर्दर इंस्ट्रक्शंस भी उनको देनी है। और फिर ये कि आपने उनको ये भी बताना है कि आप बच्चे को दूसरे जो आपके साथी हैं।
उनको आप किस तरह से हर्ट करते हो, कहाँ पे उनको कितनी तकलीफ़ पहुँचती है। बाज़ औक़ात किसी का नाम बुरा ले देने से भी उसको बहुत तकलीफ़ पहुँचती है। तो आपने वो हायरार्की बतानी है, प्रायोरिटीज़ बतानी है कि आप किस तरह से बच्चों की रिस्पेक्ट कर सकते हो, सबसे अच्छी बात क्या है और सबसे बुरी बात क्या है।